Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप Paytm application use करते हैं, एक Paytm यूज़र हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने Paytm के अंदर एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट को कैसे ऐड कर सकते हैं। कभी-कभी हमें एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट वहां पे ऐड करने की ज़रूरत पड़ जाती है। हमारे किसी बैंक अकाउंट में अगर प्रॉब्लम हो जाती है तो हम दूसरे बैंक अकाउंट से पेमेंट कर सकते हैं। तो वो बैंक अकाउंट आपको कैसे Paytm के अंदर एक से ज़्यादा ऐड करने हैं वो मैं आपको इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो हम अपनी Paytm application को ओपन कर लेंगे। तो मैं इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। तो Paytm application open होने के बाद हमें यहाँ पे टॉप राइट, टॉप जो लेफ्ट में अपनी प्रोफाइल का आइकन है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद हमें स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं help and support, UPI and payment setting. हमें फिर से यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग वाला ऑप्शन है जो यहाँ पे इसे सिलेक्ट कर लेना है, जो सेकंड नंबर पे है। तो मैं इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बैंक अकाउंट अटैच है। तो हम यहाँ पे दूसरा बैंक अकाउंट कैसे अटैच करेंगे, उसके लिए हम यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको देख सकते हैं प्लस में लिखा हुआ है न्यू बैंक अकाउंट, ठीक है। यहाँ पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे न्यू बैंक अकाउंट पे, और यहाँ से हम अपना जो भी बैंक इसमें अटैच करना चाहते हैं वो हम यहाँ पे क्लिक करके उसे अटैच कर सकते हैं। बस इसमें एक ही चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो भी आप बैंक अकाउंट इसमें अटैच करना चाहते हैं वो इस मोबाइल जो उसमें जिस नंबर से आपने उस बैंक अकाउंट में जो नंबर दे रखा है वो नंबर आपका इस फ़ोन में होना चाहिए, क्योंकि ये इसे ऑटोमेटिक वेरीफाई करता है Paytm। अगर आपका वो नंबर इसके अंदर नहीं होगा तो आपको जो भी बैंक अकाउंट आप ऐड करना चाहते हैं वो ऐड नहीं होगा। तो यही इसमें एक कंडीशन है। जैसे हम किसी भी बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करेंगे तो ये ऑटोमेटिक उसकी सिम को वेरीफाई करके ऑटोमेटिक इसमें ऐड हो जाएगा। तो ये तरीका है इसमें Paytm के अंदर बैंक अकाउंट ऐड करने का। तो फ्रेंड्स, अब आप सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने Paytm के अंदर एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.